दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको नसों में ब्लॉकेज यानी कि Varicose veins के बारे में बताने वाले हैं। दोस्तों, हमारे शरीर में किसी भी तरह की कमी या बीमारी के चलते हड्डियों, बालों या फिर हमारे शरीर के किसी न किसी अंदरूनी अंग में कमजोरी आ जाती है। ठीक इसी तरह जब हमारे शरीर की नसों में कमजोरी आ जाती है तो उस कमजोरी की वजह से हमें कई तरह की गंभीर बीमारियां होने लगती है। Varicose veins उन्हीं बीमारियों में से एक है। Varicose veins पैरों की नसों में होने वाली सूजन को कहते हैं। यह सामान्य से लगने वाली बहुत ही गंभीर बीमारी है। Varicose veins एक ऐसी समस्या है जो बहुत से लोग इस प्रॉब्लम से पीड़ित हैं। खास करके महिलाओं में यह दिक्कत ज्यादा देखी जाती है। इनमें पैरों की नसें फूल जाती है, नीली पड़ती है, बाद में इसमें ब्लड रुकने लगता है, फिर वहां पर गांठें सी हो जाती है। यह प्रॉब्लम ज्यादा होने पर कभी-कभी उसमें से खून निकलने लगता है, पस जैसा व्हाइट पदार्थ निकलने लगता है। किसी किसी को यह प्रॉब्लम पैरों से होकर जांघों में, हाथों में और भी शरीर के कई हिस्सों में हो जाती है। आइए सबसे पहले जान लेते हैं नसों में सूजन या फिर Varicose veins होने के कौन से कारण होते हैं। हमारे शरीर में दो तरह की नसें होती हैं, जिनमें से लाल और नीला रंग में दर्शाया जाता है। लाल रंग की नसों को आर्टरीज कहा जाता है। यह हमारे हार्ट यानी कि हृदय से शरीर के दूसरे सभी अंगों में खून पहुंचाने का काम करती है। इन नसों में शुद्ध खून यानी कि ऑक्सीजन युक्त खून पाया जाता है, इसलिए इनका रंग लाल रंग होता है। नीली वाली नसों को वेंस कहा जाता है। यह हमारे शरीर की सभी अंगों से अशुद्ध खून को हमारे हृदय तक पहुंचाती है ताकि वह दोबारा शुद्ध होकर लाल वाली नसों के जरिए शरीर में जा सके। नीली नसों में कुछ नसें जो हमारी त्वचा के ज्यादा करीब होती हैं, वह हमारे शरीर के अलग-अलग अंगों पर हल्के हरे रंग की दिखाई देती है। Varicose veins की समस्या इन्हीं नसों में होती है, क्योंकि इन नसों को शरीर का खून अंगों से लेकर हार्ट तक पहुंचाना होता है, इसलिए लाल नसों के मुकाबले इनका काम ज्यादा मुश्किल होता है और गुरुत्वाकर्षण के दबाव की वजह से इन्हें शरीर के निचले हिस्से से ऊपर हृदय तक खून को धकेलने में ज्यादा मशक्कत करनी पड़ती है। इन नसों द्वारा खून ऊपर की तरफ रुक रुक कर जाता है और खून को ऊपर पहुंचाते समय उसे दोबारा आने से रोकने के लिए नसों के अंदर वॉल्स पाए जाते हैं। सामान्यतः इन वॉल्स की मदद से खून के नीचे जाने का रास्ता ब्लॉक हो जाता है और खून केवल नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ता रहता है। लेकिन Varicose veins की बीमारी में नसों में मौजूद यह वॉल्स कमजोर हो जाते हैं, जिसकी वजह से कुछ खून ऊपर की तरफ जाता है और कुछ खून दोबारा नीचे आकर नसों के वॉल्स में अटक कर इकट्ठा होने लगता है। खून एक जगह एकत्रित होने की वजह से धीरे-धीरे नसें फूलकर टेढ़े-मेढ़े आकार में बदलने लगती है और त्वचा की नीले हरे रंग में या उभरी हुई नजर आने लगती है। हमारे शरीर के निचले हिस्से में खून का दबाव ज्यादा होता है, इसलिए अक्सर यह बीमारी कमर के निचले हिस्से में ज्यादा होती है, जिसमें पिंडलियां और एड़ी के नजदीक वाले हिस्से में बहुत कॉमन है। समय के चलते अगर इस बीमारी को ध्यान नहीं दिया जाए तो यह धीरे-धीरे गंभीर होती जाती है। नसों और पैरों में दर्द या खुजली होना, भारीपन महसूस होना, बीमारी ज्यादा बढ़ने पर पस या फिर खून निकलने और अल्सर होने की भी बहुत अधिक संभावना बन जाती है। ज्यादातर बीमारी जेनेटिक होती है, जो परिवार के एक सदस्य से होकर पीढ़ी दर पीढ़ी चलती रहती है। लेकिन जिन लोगों का बहुत ज्यादा खड़े रहने या रोजाना पूरे समय बैठे रहने का काम होता है, उन लोगों को भी यह बीमारी होने की बहुत अधिक संभावना होती है, क्योंकि लगातार खड़े रहने से पैरों में खून का दबाव बढ़ता है, जिससे कि समय के चलते नसों में कमजोरी आने लगती है। इसके अलावा ज्यादातर महिलाओं में प्रेगनेंसी के बाद नसों में कमजोरी आ जाती है। लेकिन जिन लोगों का वजन बढ़ा हुआ है पर फिर भी वह एक्सरसाइज नहीं करते हैं, ऐसे लोगों के शरीर की नसें भी अचानक कमजोर हो जाती है। लंबे समय तक खान पान में लापरवाही बरतने से ज्यादातर 30 की उम्र के बाद पैरों की नसों में कमजोरी आने लगती है और साथ ही पोषक तत्वों की कमी, हार्मोन्स में बदलाव के कारण भी शरीर की नसें कमजोर हो सकती है। अगर आपकी लाइफस्टाइल बताई गई बातों से मिलता जुलता है या फिर आपके पैरों में अक्सर दर्द की समस्या रहती है तो आपको इसे बिल्कुल भी नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। Varicose veins की प्रॉब्लम होने पर दो तरह का उपाय करना बहुत ही जरूरी होता है। पहला, शरीर की नसों में खून के बहाव को तेज किया जाए। दूसरा, नसों के कमजोर हो चुके टिश्यूज को दोबारा मजबूत किया जाए। चलिए जानते हैं कुछ घरेलू उपायों के बारे में जो Varicose veins की प्रॉब्लम को दूर करने में बहुत ही फायदेमंद होते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं डाइट की। अपने डेली के डाइट में फल, सब्जियां, नट्स, अनाज, स्प्राउट्स आदि शामिल करें। जो भोजन पका हो उसे पकने के एक पहर यानी कि तीन घंटों के अंदर खा लेने चाहिए। सफेद की बजाय ब्राउन चावल खाएं। इसके अलावा चीनी के बजाय खजूर और गुड़ खाएं। नारियल को डाइट में शामिल करें। कच्चे नारियल की गिरी खा सकते हैं या फिर सूखे नारियल की गिरी भी खा सकते हैं। आटा चोकर के साथ खाएं। दोस्तों, भोजन दो तरह का होता है, पानी से भरपूर और बिना पानी वाला। आपकी सत्तर फीसदी डाइट में वाटर रिच फूड्स और बाकी अन्य चीजों से भरपूर होनी चाहिए जिसमें कोई पानी नहीं होता, जैसे कि अनाज, चावल, गेहूं, चपाती, दाल और सूखे मेवे का तीस फीसदी हिस्सा अपनी डाइट में लें, जबकि तरबूज, पपीता, अंगूर, संतरा, टमाटर, पत्तेदार सब्जियां, लौकी, खीरा आदि को ज्यादा से ज्यादा डाइट में शामिल करें। इसके अलावा अलसी के बीज का सेवन किया करें। दोपहर के लंच के करीब एक घंटे के बाद 10 ग्राम की मात्रा में भुने हुए अलसी के बीजों का सेवन करें। इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है, जिससे Varicose veins की समस्या दूर होती है। इसके अलावा भीगे हुए चिया सीड्स को डाइट में शामिल करें। खाना खाने से एक घंटे पहले दो चम्मच चिया सीड्स को एक गिलास पानी में भिगोकर रख दें और 10 मिनट के बाद इसका सेवन कर लें। इससे बहुत आराम मिलेगा। इसके अलावा मैं दो चीजों के बारे में बताता हूं जिसका सेवन आपको लगातार एक महीने तक करना है। यह है दोस्तों ड्राइड एप्रीकोट, जिसे सूखी खुबानी कहा जाता है। यह आपको आसपास से किसी भी ड्राई फ्रूट शॉप पर मिल जाएगा। इसके अलावा यह है मुनक्का। दोस्तों, ये किशमिश नहीं है। मुनक्का और किशमिश दोनों में फर्क होता है। मुनक्का साइज में बड़े होते हैं, साथ ही इसके अंदर बीज होते हैं। ये दोनों ही चीजें नसों के वॉल्व और नसों की हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। इनमें एंटीऑक्सीडेंट होता है, जिससे कि नसों को मजबूती मिलती है। दो से तीन ड्राइड एप्रिकॉट्स लीजिए, साथ में आठ से दस मुनक्का लीजिए। दोनों को चबा चबा कर खा लेना है और आपको रोजाना इसे सुबह के समय खाना है, यानी सुबह जब भी आप ब्रेकफास्ट लेते हो इसके साथ आप इसका सेवन कर सकते हो और ऊपर से एक गिलास गुनगुना दूध पी लीजिए। ऐसा आप लगातार एक महीने तक खाइए।
इसके साथ ही जैतून के तेल से मालिश करें। Varicose veins के इलाज के लिए शरीर में ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाना बहुत ही जरूरी है। जैतून के तेल की मालिश से ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ने में मदद मिलती है। इससे दर्द और सूजन कम होता है। तो आप क्या करें, जैतून के तेल और विटामिन ई के तेल दोनों को बराबर मात्रा में मिलाकर उसे थोड़ा सा गर्म कर लें। विटामिन ई का तेल आपको कहीं ना मिले तो विटामिन ई की कैप्सूल मिलती है बाजार में। इवियोन 400 या फिर 600 mg का आप बाजार से ले आइए। कैप्सूल के अंदर से तेल निकाल लीजिए और उतनी ही मात्रा में आपको जैतून का तेल लेना है, दोनों को गर्म करना है और गर्म तेल से नसों की मालिश करनी है। पाँच से सात मिनट तक रोजाना मालिश कीजिए। लगभग दो महीने तक रेगुलर मालिश करने से आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। Varicose veins में बहुत ही कमाल का काम करता है, ऐसा आप जरूर कीजिएगा। इसके अलावा जिनको भी Varicose veins की शिकायत है वो ज्यादा से ज्यादा पैदल चलें, ज्यादा टाइम एक ही जगह पर ना बैठें या फिर लंबे समय तक खड़े ना हो। हमेशा एक्टिव रहने की कोशिश करें। उनके लिए साइकिलिंग करना बहुत ही फायदेमंद है। इसके अलावा फाइबर वाली चीजों का ज्यादा इस्तेमाल करें। सही टाइम पे सोएं व सही टाइम पे उठें। अपने शरीर पर पानी की कमी ना होने दें। दिन भर में पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं ताकि आपके बॉडी से सारे टॉक्सिन्स बाहर निकल जाए और शरीर में ब्लड फ्लो नॉर्मल रहे। इसके साथ ही इनसे परहेज करें। नमक, शक्कर कम मात्रा में लें। आइसक्रीम, तले हुए, प्रोसेस्ड और रिफाइंड आहार को अवॉइड करें। जंक फूड, शराब का सेवन ना करें। इसके अलावा बोतल बंद, डिब्बा बंद और पैकेट बंद भोजन ना करें। इस तरह दोस्तों आप Varicose veins का इलाज घर पर ही कर सकते हैं। अगर आपकी ये बीमारी अभी शुरू हुई है तो कुछ ही दिनों में आपको इससे लाभ मिलेगा और अगर आपकी Varicose veins की बीमारी बहुत ही पुरानी हो चुकी है तो डॉक्टर से संपर्क करें। इलाज के साथ साथ इस घरेलू नुस्खे को भी आजमाएं, आपको फायदा मिलेगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आपको ये जानकारी वीडियो कैसे लगी आप हमें बताइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि और भी लोग इस जानकारी का फायदा उठा सके। आपने इस वीडियो को देखा, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।